हाई अब्रीवन दिस यूर चैनल दाट इस मैत वैत अब ऐसा कुछ यूनिक नाम क्यों रखा गया है इसमें मैत का तो मतलब है लेकिन वैत का कोई मतलब नहीं है ऐसा क्यों रखा गया है क्योंकि आप जानते होगे हम लोग जो हिंदियंस हैं हम लोग हर एक शब्द के साथ शाय शाय इसमें चाय का तो मतलब शाय का कोई मतलब नहीं है कुर्शी वर्षी तो यह ऐसे शब्द हैं जो हम इस्तमाल कर लेते हैं बट इस डूनोट है वैनी मीनिंग्स वो चलि स्टार्ट करते हैं आपको अपनी चैनल के बारे में तो मैंने बता दिया ठीक है तो अभी ह पहले तो हम लोग अपनी हायर मैथमेटिक्स पढ़ने वाले हैं हायर मैथमेटिक्स मतलब जो भी हमारे ग्रेजुएशन लेवल के एक्जाम्स होते हैं या ग्रेजुएशन के मैथमेटिक्स के ले और जैसा कि हम सभी को पता है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में हमारे ज अब इन्होंने उसको semester wise कर दिये और एक semester लबब 5-6 मेने का तो होता ही है हाला कि 6 मेने बोले जाते हैं लेकिन हम लोगो time कम ही मिलता है admission होने के बाद अगर देखें और exam होने तब लबब 5 मेने पढ़ने के लिए मिलते हैं उसका अग्जाम हो जाता है हमारा अब क्या है यही चीज़ दो बार होगा साल में दो बार आपके exam होंगे इन्होंने उसको भी part wise किया हुआ है जैसा कि सुनने को मिलना है कि mid term होगा फिर उसके बाद आपका final होगा किसी एक semester का तो उसे डरने वाली बात नहीं है उसी हिसाब से हमारा syllabus भी ठीक है कस्टमाइज होगा कि आपको इतना इतना पढ़ना है और इतना इतना छोड़ना है ठीक है तो अब क्या करते है हम लोग जो हमारा first semester है जो इस बार से start हुआ है जो आपके new education policy है इस year से start हुई है आपका first semester तो उसके बारे में पहले हम लोग पूरी mathematics पढ़ने वाले हैं और और क्या करना है हमें एक चीज़ और जो मेरे दिमाग के मैं बताना चाहता हूँ कि पहले क्या होता था हम लोग जो पास किये थे तो समय यह होता था अगर अगर एक साल जैसे graduation आमोमन तीन साल का होता है ठी देते थे तो हम लोग के बाकी का पूरा मेहनत बरबाद हो जाता था लेकिन अब क्या है आप एक सेमेस्टर पढ़ते हो दो सेमेस्टर निप्टाते हो यानि एक साल अगर निप्टाते हो तो certificate मिलता है और उसको आप आगे जाकर के एक दूसाल बाद आपका फिर से पढ़न कीडियू से फस्ष्ट एर कंब्लीट करते हो यानि दो सम्सेर कम्प्लेट कर लेते हों फिर आपका ट्रांसपर कहीं हो जाता है किसी कारण बस आप कहीं बाहर चले जाते हो जैसे दूसरे शहर में कानपूर में डेली जा सकते हो तो वहां पर आपने अकर इन्रून करेंगे तो आप से फिर सेकंड येर में रोल करेंग भले ही वो एक दो साथ थोड़कर किया हो तो यह एक फायदा है हमारी new education policy का और एक सबसे बड़ा फायदा या यह बोलो कि new education policy आई किस वज़े से हैं हमारी new education policy आए से है कि जो हमारी हर साल ranking होती है आप लोग जानते होगे हमारे विशव विद्यालेओं की ranking होती है university की तो उसमें हमारे university जो है वो उतना अच्छा perform नहीं कर पा रहे थी ऐसा नहीं था कि उन बच्चों को पढ़ाने का तरीका थोड़ा सा चेंज करना था जिससे कि हमारे यहां के युनिवर्सिटीज टॉप पे जाएं लेकिन क्या है इस वज़े से उन्होंने हमारे जो केक अस्तूरी रंगर है आपने नाम सुना होगा वह समिती है तो उनकी अध्यक्षिता में य वह मैंने बता दिया अब क्या है हमारा चैनल आपको क्या प्रोवाइड कराने वाला है आपका समेस्टर फस्ट स्टार्ट हो तो चुका है पहले ही लेकिन हम लोग अभी मैथ स्टार्ट कर रहे हैं कोई बात नहीं है यह सब उन सभी लोग के लिए हैं जो कहीं इंरोल्ड है किसी कोचिंग में पढ़ रहे हैं उनके लिए भी है और जो नहीं पढ़ पाएं किसी कारण वस्ट जैसे कोराना सीन चल रहा था तो उसकी वज़े से बहुत लोग अभी पढ़ भी नहीं रहोंगे या लैक ऑफ मनी इस वज़े से कहीं अड्मिशन ने ले पाएं होंगे किस के लिए आप लोगों के सपोर्ट की ज़रुत है तो जैसे मुझे बताएंगे मोटीवेट करेंगे मैं उसको भी पढ़ाओं तो चलिए मえट वीडियोs की स्टार्टिंग तो होगी आप से मैट वीडियो ची स्टार्टिंग भी होगी और हम लोग पहले मैट के जो हमारा सिल पहले तीन साल का होता था आधे आधे यानि 6-6 मैने के समस्टर जो बन गए हैं उसमें जो आपका सेमस्टर जो दिख रहा है जो 6 सेमस्टर उन्होंने उस सेमस्टर को पुरा का पुरा समझा जाए आप अभी तो हाल फिलाल में मेरे पास जो जो अब्डेटेड जो सिलेबस आ बच्चे है उनमें यह बहुत ज़्यादा कोई डिफ्रेंट नहीं मेरेगा डिफ्रेंस नहीं आयगा ज्यादा सज़धा तो अभी देखते हैं हम Aby Teer देखा जाएगा की एक कम यавно मैं करना चाहरा हूं अभी मैं ये करना चाहरा हूँ कि आपको पूरा सिलेबस समझाता हूँ ठीक है चली देखते है तो सबसे पहले जो हम लोगों का कोर्स कोड इन्हों ने दिया हुआ है मैट 101 आपके सामने यहापे दिख रहा है ठीक है यह कोर्स कोड है यह यूनिवर्सिटिस के साब से आपका अलग होसकता है वो आपका यही हूग और बहुत जदा अगर वारीशन होगा तो कितना बहुत जादा हो बहुत की कानपूरोर हो जाते हैं जैसे कि आप पहले एर के जो से पहले जब नियू एजुकेशन पॉलिसी नहीं आई थी तो आप देखते हैं तो कानपूर का सिलेबस गोरगपूर के सिलेबस में मतलब कुछ एकाद बुक्का अंतर इधर उधर हो जाता है मतलब आप उसको सेकेंड यर में पड़ हमारा यह आपके सामने गोरगपूर उनिवर्सिटी का मैट 101 अच्छा यह जो पॉइंट लिखा आपका बेसिक्स ऑफ मैथमेटिक्स यह क्या है इसको समझते हैं बेसिक्स में यह बेसिक होई है बेसिक मतलब होता है आपका आधार जो आपको ग्रेजुएशन की मैथ तक प कुछ चैप्टर्स लाइक अभी हम लोग क्या उसके बारे में सुनते हैं क्या है वो चैप्टर्स देखे बेसिक्स ऑफ मैथमेटिक्स में जो हमारा पहला चैप्टर हम लोग पढ़ते थे आपको याद होग क्लास 11 और 12 में 11 का यह देखे क्या है पॉइंट सेट थियोरी है सबसे पहला पॉइंट यह देखे है सेसर्थी से अब मग व्लोग सब परते थे जैसे definition of sets representation of sets हिंदी में बाता हूं तो यह definition यानी समुच्छे का जो definition यानी परिभाशा होती थी representation of sets, किस तरीके से हम उसको show करते थे आपको याद होगा, कि दो तरीके से था हमारा, याद है आपको नाम, अगर नाम याद हो तो comment बताएगा, मेरे कहते ही, मैं बता दे रहा हूँ फिलाल, set builder method था, ठीक है, एक good video थी, ठीक है, सांडी वी दी थी बहुत सारे ऐसे नाम थे फिलाल उसमें थे तो दो ही प्रकार के अब वही चीज़ हमको यहाँ पे इंग्लिश में पढ़ने ही मेलेगा तो यूपे बुड़ वालों को तकलीफ होगी CBSC और ICSC वालों को तो दिक्कत नहीं होगी लेकिन ऐसा कुछ ही नहीं है आपका सोचना गलत है ठीक है यहाँ पे बस keywords होते है mathematics में फिलाल उतनी कोई भी theory होती नहीं है और जो भी hulkyful की theory होती है वो उतना clear हो जाता है ठीक है हम लोग ऐसे ही बात-बात में सीख जाते हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है आपका उसके बात क्या है universal सेट यानि समस्टी सारवरत्रिक भी पोलते थे empty सेट यानि रिक्त समुच्च्च बोलते थे याद होगा आपको रिक्त समुच्च्च ठीक तो इतना उसमें कोई डरने वाली बात नहीं है सिंग्लेटेंस जो सेट है ये सारे के सारे हम उन्हें सब पढ़ें ना पढ़े हुए दो तह याद होगा आपको डिस जॉइंट सेट विसंगी चाहिए पढ़ते थे difference, अंतर, symmetric difference ज्यादों का कुछ लोग ऐसे बनाते थे A, B, कुछ लोग ऐसे भी बनाते थे तो वो सारी चीजे जो भी हैं हम लोगों कूरी पढ़ने को मिलने वाली हैं यहाँ पे और algebra of sets, duality, counting principle, vend diagram, सबको याद हो vend diagram बहुत famous हुआ करता था है ना, तो अब क्या करना है हमको वो सारी चीजें, पढ़नी है यहाँ पे, और अगला देख लिजे, उसी कही class 12 कही हमारा, जो ordered pairs हैं, यहाँ पे देख लिजे second unit जो आपको दिख रही है second unit की बात करें, तो यह देखे ordered pairs, ordered pair क्या है बैया, X और Y का मान, जो हम लोग भुज और कोटी बोला करते थे English में FC सा और ordinate बोला जाता है अब देखे, यहाँ पे functions आ गए जितने आप सब देखे, identity empty relation, function range, composition of function types of function, कितने तरीके के फलन के प्रकार होते है, one one many one, क्या मतलब, one one मतलब एक है की many one बहुए कै की, on to मतलब आच्छा दक, into मतलब अंतरशेपी, ऐसे हैं, सारे के सारे, ठीक है इसके इनवर्टीबल, invertible मतलब तब विद्करम, यानि विद्करम जो हमारा one one on to, यानि एक एक और, जो हमारा अच्छा दक हो जाता था, उनने हम विद्करम बोलते थे, इनवर्टीबल फंक्चन, ठीक है उसके बाद क्या है, यह दिए, तीसरी यूनिट क्या है differentiation of function, भाई, अब कलन जो सिखते थे हम लोग integration, सब वही चीज़े देखिए, अब कलन के use integration, integration के use, partial fraction, यानि आंशिक भिन में तोड़ करके, जो हम लोग अब कलन करते थे, समा कलन करते थे, definite integral, properties उसकी area under the curve, जैसे बोलते थे, मतलब कि जो area निकालते थे, हम लोग किसी graph के बीच का, आपको याद होगा formula होता था, ऐसे अब लोग को एक पट्टी बनाते थे, सिखाते थे आप लोग को, ठीक है, lower limit लिखते थे, upper लिखते थे, तो ये सारी चीज़े जो हम लोग ने वहाँ पढ़ी थी, उसी का English version हम लोग को पढ़ना है, तो कोई लगे कि आपने सब कुछ पढ़ा हुआ है, बस revision करना है, ठीक है, लेकिन एक चीज़ ध्यान दीजेगा, जो इसमें आप देख रहे हैं, इसमें आपको देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि सारा नहीं पढ़ना है, सारा नहीं पढ़ना है, मैं बोल रहा हूँ, आपको ये लगे कि आपने देख लिया और आप सब पढ़ लो, नहीं, तो आप पहले इसको देखिएगा, और जो भी वीडियोस में डालूँगा, सिर्फ इसी से related डालूँगा, जो आपके exam में आगा, पूरा नहीं पढ़ना है, ठीक है, अगर पुरा पढ़ रहा हो, पहली बात तो यही समझ लीजे, आपके पास जादा time नहीं है, एक से डेड मैना, उसे जादा time नहीं है आपके पास, लैकिने, बहुत जादा डेड मैना तो मैंने जादा बोल दे है, एक से एक मैना और पांच जिन, दिन होगा, तो आपको वो उसमें भी आप अपने क्या कहते हैं उसे पहले तो सब्सक्राइब कर लीजेगा और सुनते हैं इसके बारे में तो यह जो आपके फॉर यूनिट्स थे इसमें कुछ चीजें नहीं हैं वह मैं बताता चलूंगा जैसे वीडियो आईगी हमारी अब आते हैं आपके जो आपका सब्सक्राइब कर देंगे तो कुछ मार्क्स मिल जाता था वर्ड काउंट हो जाते थे लेकिन और के अलावा एक दो तीन गलत होगे है तो प्रबीबिल्टी होगी प्राइब्षा होगे कि आपके गलत होने की प्राइक्ता देखिए ज्यादा हाए जाधा है नँक्लाइकि कि अब कर ना है तो शक् придум brauch 이식 होना चाहिए ठीक है तो deep knowledge के लिए क्या करेंगे deep knowledge के लिए एक एक चीज अपना ध्यान से हम लोग पढ़ेंगे अब आते हैं इस पे अपने जो पहला हमारा paper होने वाला है जिसका नाम आपके सामने बहुत ही अच्छा नाम है और इतना important ये book होने वाली है कि आप इसके बाद बहुत सारे exam देंगे like IIT Jam देंगे या फिर और भी है आपके KBS exam उसमें भी दे देता है और बहुत लोग NDA की त्यारी करते हैं कुछ point यहां से भी मिलता है आपका बीए मैथ भी यह कारगर होगा जो आपके भी friends उनको भी आप शेयर करिएगा उसके बाद TGT PGT समय जो इतना famous चल रहा है वो उसके सामने कुछ भी नहीं है यह syllabus इतना अच्छा आपको पढ़ना ह ठीक है बस हाँ महाँ पर ट्रिक्स सेखनी होती तो ट्रिक्स भी आपको प्रवाइड की जाएंगी जब आप उस वाले चैनल पर पहुंचेंगे जब हम लोग आपके सपोर्ट से और आगे बढ़ेंगे तो नाम बहुत अच्छा है डिफरेंशियल कैल्कुलेस का मतलब यह नहीं बनानी है मुझे बस मैं बताता जा रहा हूँ आप ध्यान रखेगा मुझे सारा सलेबस पता है और आपको कैसे डिलिवर करना है वो मुझे पता है ठीक है डिफिनिशन ऑफ सिक्वेंस सिक्वेंस भी आपने पढ़ा हुआ है बट यहां पे उसका थोड़ा सा लेवल अब होगा अब लेवल अपका क्या मतलब है मैं बताऊंगा देरे देरे लिमिट्स भी पढ़ने है ठीक है बाउंडेड और मोनोटेनिक मतलब यह सारी चीजे वह हैं जो सेट किसी सेट पर डिफाइन होती है समच्चह पर डिफाइन होती है अगर उसकी शुरुवात करके आंसर देना होता है कंवर्जेंट सिक्वेंस कोची कंवर्जेंस बहुत सारे नाम है जो आपको देखने में थोड़े बंब जैसे लगेंगे जैसे इनका बोल जानो बनाती है नहीं बट ऐसा कुछ नहीं कैंटर ठीक है नेस्टर इंटरवल नाम बहुत बड़ा है लेक इन्होंने और भी डिफाइन किया और अच्छे से ठीक है नाम तो ऐसा खतरनाग लग रहा है लेकिन यह चीज़ समझने में कोई उतना बत बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं होने वाली अच्छ ठीक है अब इसमें आते हैं लिमिट कॉंटिनूटी आपने लिमिट 11 में पढ़ चियन रोल आपने पढ़ा हुआ है वैसे ही थोड़े से नए नाम है आपका इसस्रिंकला नियम के नाम से है कोई बात नहीं है उसके बाद जो है आप अगर देखें तो आपके सामने जो बहुत फेमस टॉपिक जहां से मैं शुरुवात भी करने वाला हूं आपका है रोल्स तो मजाग ठीक है आपका अभी बहुत सारे नाम है अभी आपको सुनने को लिए आपको हसी आएगी बट वो ऐसे उनका नाम ही था मैकलॉरेंस लेबनिस ठीओरम मैकलॉरेंस ठीक है अब यह आया आए आपका उसके बाद होगा है तो यह चीज़ है उसके बाद क्या है एलर्स थेरम होमोजिनेस फंक्शन के लिए जैकोबियंस क्या है ठीक है जैकोबियंस में हम लोग क्या पढ़ते हैं हम लोग जो एक्स और वाई जैसे डी एक्स और डी फॉर डिफ्रेंशेशन होता था इसका कनवर्जन किसी इंदी में बोलते हैं अनन्द इस पर्शी आपको बढ़ाया नहीं जाता था पहले के सलेबस में होता था कर्वेचर इंवलप इलो इवलिट्स अभी में लिफापा नहीं है यह उसी के जैसा वैल्यू रखने वाला है लेकिन कुछ अलग है टेस्ट फॉर कॉनकेविटी और आफ नहीं है यहां पे हम सिखेंगे कि हमारा गयाफ इस तरीके से यहां इस तरीके से बनता है यहां पर वोची सेंगे ठीक हैं और आगे बढ़ते हैं integral calculus ठीक है integral calculus में जो point है आपका lower and upper bounds वही चीज जो भी वहाँ पी bounded sequence बढ़ाता है उसका पी थोड़ा इसमें यूजाएगा supremum, infimum, basic properties, completeness of R, remain integral, its properties, integrability, continuity, monotonic function, अब देखें differentiation under the sign of integration वैसे ये पहले इंटर में भी था ठीक है ये वाला point ये वाला आप का differentiation under the sign of integration तो लेकिन अब यहाँ पर क्या हम लोग को सीखना पड़ाएगा सिग्मा साइन के का इस्तमाल करके हम लोग को integration करना होता है अब इसमें हम लोग सीखेंगे अचा वैसे अगर आपको याद हो तो यह यह जो बना रहा हूं है यह ऐसे नहों करके इसकी अगर history में ज सिर्फ थोड़ा थोड़ा ऊपर ही से बता दे रहा हूं fundamental theorem of integral calculus ठीक है उसके बाद आपका mean value theorem से इन इंटेग्र differential calculus में भी होती है इसमें अलाकि दोनों एक दूसरे के उल्टें आपको ध्यान होगा पढ़ाया जाता था कि integration का जो opposite बोला जाता है उसे differentiation बोला जाता है ठीक है तो दोनों में एक जैसे आपको values मिल चकते हैं और बहुत अच्छा topic beta and gamma function tracing of curves Cartesian polar forms अपने graph को बनाना सीखा है उ क्योंकि आर और theta से समझ में आता है इंप्रोपर इंटीर दियर classification convergence एबल टेस्ट द्रेचला थेओरम कोश्यन्ट टेस्ट एरिया ऑफ कर्व अपने 12 में पढ़ा है लेंथ आफ कर्व नहीं पढ़ा है अपने volume of solid volume पढ़ा है नहीं पढ़ा है सिर्फ आपने area पढ़ा है बाक है तो आपको पता चलेगा ऐसे कितने भी integration होंगे हम सारे निकासे इसका मतलब ही होता है multi एक से दो से ज़्यादा हुआ तो multi हो जाता है ठीक है उसके बाद क्या है आई ये फिर बाकी के लाई डिरिचलेट्स लाइबले थेओरम ठीक है यह बहुत important consequence है बहुत अच्छा पर इसमें यह आपका math में तो पढ़ना ही है और यह आपको same पढ़ने को मिलेगा physics में भी अगर उसमें कुछ point अलग है like wedge product लेकिन वो इसमें नहीं है है ना और इन सब चीजों का जो geometrical जो geometrical जो use है या property है वो physics में मिलीगी तो आप लोग जब बोलो गए then I'll be helping you ठीक है कि उस इस पर भी मैं video बना दूंगा but after your support only वागी math तो आपको मिल ला है ठीक है अब यह आपका part भी हो गया यानी ठीक है इसके बाद आपका मैंने सुना है practical math में होगा क्या होता है हाँ बहुत बड़ी बात नहीं मैं ज्यादा नहीं बताऊंगा हम लोगों तो theory पढ़ने है यह आपको graph plotting सीखने है अगर आप इन सभी चीजों की properties जानते हैं तो आप इनका graph बनाएंगे ठीक है अब वो chart के माध्यम से आपसे इसका questions ले सकते हैं या कुछ इनी पे based like आपकी file create करवा सकते हैं और examiner इसी पर ही आपके क्या ले लेगा आप आपके marks आपको दे देगा और वाइबाले लेगा ठीक है तो यह फिलाल इतने हैं आपका addition subtraction यहीं तक का आपका है ठीक है बाकी अगला जो सिल्बस है जो आप second semester का वो आपको second semester में जब आप जाएंगे तो मैं discuss करूंगा वीडियो ने तो बहुत ज्यादा लंबी हो जा र कि आपने सारा कोर्स समझ लिया ठीक है और मैं इसे कब खत्म करने वाला हूं आपका पहले तो मैं रोज डेली डेली एक वीडियो जो रहेगी हमारी basic मैट्स की ठीक है दूसरी वीडियो क्या रहेगी हमारी कोर्स की कोर्स मतलब अपका BSC ठीक है तो इस तरीके से क्या होगा कोर्स कब कंप्लीट करना है मुझे मुझे कोर्स कंप्लीट करना है आपके एक्जाम से लगभग 10 से 15 दिन पहले as we are starting our video journey from very you know की बहुत लेट से start हो रहा है तो इस वज़े से मुझे थोड़ा सा ज्यादा आपको timing देना पड़ेगा बट ये आप पे depend करता है कि आप मुझे कितना support कर रहा है वैसे तो मैंने जो मैं अपनी जो promise कर रहा हूँ वो मुझे लगता है कि मैं 15 जनवरी तब मुझे लगता है कि almost 70 नहीं बोलूँगा 80 परसेंट तो मैं complete करूँगा और हाँ दोस्तों एक चीज़ याद रखेगा कि first semester में इतने ज़्यादा बच्चों ने apply क होंगे first year में fail बहुत लोग होंगे लेकिन मैं जितना कराऊंगा आपको उसमें से exam में पूरा का पूरा मिलेगा ठीक है उसके लिए मेरे पास आपको पढ़ाने के लिए तीन तरीके की book है मैं तीनों में से question निकालूँगा और आपको तीनों में से पढ़ाऊंगा ठीक है तो इसके साथ एक चीज और क्या है मैंने बता दिया पंदरा जन्मरी तक मुझे कराना है 80% वैसे तो मैं मेरी पूरी कोशिच रहेगी में 90-95 भी करा दूं ठीक है और यह जो मेरा promise है I will definitely fulfill this promise ठीक है बट आप लोग को क्या करना है you have to like, share and subscribe यतना तो आप कर सकते हैं मेरे ल वीडियो को क्योंकि एक एक चीज क्लियर होई चाहिए ठीक है ना और एक चीज और क्या कल सी वीडियो आपको मिलेगी मैं तो दो दो वीडियो दोंगा एक वीडियो जैसा कि मैंने बताया basic mathematics का और दूसरा आपका जो course है course में मैं सबसे पहले rolls theorem पढ़ाने वाला हूं ठीक ह है ठीक है ना अच्छा ठीक है और एक चीज और मैं कहना चाहूंगा कि क्या चीज वीडियो जो होगी वीडियो जो होगी वो मैं complete एक तरह से बोलों कि जो उससे related मेरे पास notes भी होंगे आप notes बोलेंगे तो टेलीग्राम वह नोट्स भी डाल दोंगा ठीक है मेरे खुद के द्वारा लिखे हुए और फिर आपको मतलब बुक से बहुत ज्यादा पढ़ने की ज़रुत नहीं पढ़ेगी हलाकि मुक से तो पढ़ना ही चाहिए मैं मना नहीं करूंगा तो यह चीजें हैं सारी की सारी बाकी कल से आप लोग टाइम ली अपना वीडियो लीजिए ठीक ह वैसे तो यह पीडियाफ में टैलीग्राम चैनल पर डाल दोंगा आप लोग महां से टैलीग्राम चैनल अपना मतब सेक्यूर कर लेना उसको और डाउनलोड भी कर लेना अच्छा वैसे मैं जो स्टार्ट करने वाला हूं कल से वह अपका थर्ड यूनिट होगी आपका क्या तो और क्या किजिएगा इस चैनल के जैसे ही मुझे मैं लिंक डालूंगा अपने यूस पर यह कहते हैं टेलीग्राम पर तो आप वहां से उसको कैच कर लिजेगा ठीक है और टाइमिंग मैं डाल दोंगा और एक टाइमिंग के हमेशा वीडियो पड़े कि जिससे आप अप उस हमें पर अपना उसे देखते रही है तो फिर आज के लिए इतना रखते हैं और आप जो हमारे डिस्क्रिप्शन बाउट बॉक्स में भी आप देख लोगा हमारा टेलीग्राम लिंक है उसको भी आप उसमें जुड़ जाना ठीक है तो आज के लिए इतना ही बागी कल से मिलते हैं अपनी जर्नी को स्टार्ट करने के लिए 15 जनवरी से पहले मैं जैसा की बोल रहा हूं तो मैं करूंगा भी इसलिए मैंने 100 नहीं बोला मैंने बोला 80 परसेंट तो मैं खतम कराऊंगा जो कि आपके लिए सफिशेंट होगा पास करना बहुत जरूरी है सिर्फ पास एब सब्सक्राइब और अगर आपको अच्छा लगे तो अच्छा कमेंट कर आपको कुछ गड़बर लगे तो आप कमेंट कर सकते हैं बट जो कहिएगा ज़रूर बताइए कि मैं उसको रिफॉर्म करों और और हो सिर्फ आपके लिए और अच्छा बना सकूं थेक है थैंक बाइ बाइ